हलो गाइज आज हम बात करने जाने जेस्टी के बारे में गुड्स सर्विस टैक्स गौवर्मेंट अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते आम आदमी की गौवर्मेंट आम बंदों से कितना पैसे खाने पीने की चीजों में ले रही है आज अगर न्यूज के लिए हम बात करें तो आटी की भाव में भी कहां आटा 20 रुपे मिलते थे आज 40 पचास रुपे भी कम होते जाए इसके आटी की फ्रैक होते है यानि कि गौवर्मेंट ने कहा जो भी सी पैक होगा जैसे कि आम या आपका दही हुआ लसी हुआ आटी हुआ यह प्रैकिक के जो समाने उस पे हम 5% जीस्टी रहेंगे आप सोच सकते हो कि एक गरीब इंकान कितना गरीब बन जाएगा क्योंकि हम आम बाग में खाने पर ही तो निलबर है अब आप इतनी ज्यादा जीस्टी ले रही है इतनी तो डाइमंड की जीस्टी भी हुआ है आपको घरानी होगी कि जब हम डाइमंड और यहां पर रेगुलर खाने पर पाइस जस्ट अपोजित होना चाहिए क्योंकि डाइमंड तो हम खरिया नहीं सकते वह अमीरों की बात होती है लेकिन खाने तो हम तो रेगुलर खाव सकते हैं कि गॉवमेंड फाइपसिंटी ले रही है अगर आपको यह वीडियो लगती है लगती है कि यह वीडियो आप लोगों को इंफॉर्मेशन वाली टॉपिक है तो लाइक जरू करें थाइंक्यों